नमस्कार, मैं हूं VIKAS GOSWAMI और आप INSIDE BHARAT TV देख रहे हैं। Gorakhpur बाबा गोरक्षनाथ की धरती यानी पूर्वांचल की धरती, cm city भी कहा जाता है, यानी कि मुख्यमंत्री का शहर। लेकिन समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का कल आगमन हो रहा है। कल यानी कि तेरह नवंबर को, तेरह नवंबर को उनकी विजय रथ यात्रा Gorakhpur से कुशीनगर तक की होगी। इस वक्त मैं मौजूद हूं Gorakhpur में, मेरे साथ मौजूद हैं Gorakhpur ग्रामीण के पूर्व विधायक और समाजवादी पार्टी के बड़े नेता, Gorakhpur से बड़े, बहुत बड़े नेता विजय बहादुर यादव जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका INSIDE BHARAT TV पे।
आप इनसाइड के साथियों को हमारी तरफ से बधाई और शुभकामना। इसलिए शुभकामना कि इनसाइड की टीवी है जो आईना दिखा रही है। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, सर पहला सवाल कल को लेकर, कल की तक, तैयारी को लेकर किस तरह से, चूँकि सारा कुछ शेड्यूल हो चुका होगा आप लोगों के फाइलों में, आप लोगों की डायरी में, किस तरह की तैयारी है कल?
देखिए, कल जो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, जिनसे उत्तर प्रदेश की जनता, आम जनता जो उम्मीद बनाए बैठी है कि अगर जो 22 में किसी के माध्यम से उत्तर प्रदेश का पुनः कल्याण अगर होगा तो उसका एक नाम है आदरणीय अखिलेश यादव। कल उनका आगमन Gorakhpur एयरपोर्ट पर 10 बजे होने जा रहा है। हम सब समाजवादी साथी एक पलक बिछाए बैठे हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आएंगे, उनका स्वागत करना है। और स्वागत इसलिए करना है कि 12 से 17 में राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने इस पूर्वांचल के डेवलपमेंट के लिए पूर्वांचल एक्सप्रेस हाईवे दिया, पूर्वांचल के डेवलपमेंट के लिए Gorakhpur में टेक्निकल यूनिवर्सिटी दिया, पूर्वांचल के विकास के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव ने पूरे कमर्स-, कमिश्नरी से जोड़ने के लिए 4 लेन दिया, जो ऐतिहासिक रहा। Gorakhpur से महाराजगंज, Gorakhpur से देवरिया, Gorakhpur से कालेसर, जो एक ऐतिहासिक काम था जिसको आज भी जनता सराहती है, आज भी उनके कामों को देखती है। उन्होंने तो एक मॉडल प्रस्तुत किया पूरे देश के लिए कि विकास कैसे होना चाहिए और विकास कितनी ईमानदारी के साथ होना चाहिए। उन्होंने लखनऊ से आगरा एक्सप्रेस हाईवे 6 लेन का बना करके फाइटर प्लेन उतार करके बताया कि विकास ऐसे होना चाहिए। आज की जो स्थिति है पूर्वांचल की, बहुत ही भयावह है। आज आप देख लेंगे कि Gorakhpur का शहर कहने के लिए cm city है और बनारस का शहर कहने के लिए प्रधानमंत्री का शहर है, लेकिन उसके बीच का 200 किलोमीटर का सफ़र हम जानते हैं कि देश का सबसे कठिन सफ़र है। हम लोग 8 घंटा 10 घंटा में तय करते हैं और 10 घंटा में अगर जो हम अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के एक्सप्रेस हाईवे से जाते हैं तो हम 6-7 घंटा में हम दिल्ली पहुंच जाते हैं।
दिल्ली पहुंच जाते हैं, जिसकी दूरी कितनी है आप जानते होंगे, लगभग 800 किलोमीटर है, और लेकिन ये 200 किलोमीटर में 10 घंटा लग जाते हैं। आज स्थिति बहुत भयावह है, इसलिए राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का स्वागत आम जनता जो महंगाई से करा रही है, आम जनता जो कुशासन से करा रही है, जिसने मनीष गुप्ता का हत्या का कांड देखा है, जिन्होंने जाना है कि योगी के ठोको राज में किस प्रकार से पुलिस वाले 12 बजे रात को एक नौजवान को काल के घाट उतार देते हैं, किस प्रकार से विकास में बाधाएं आ रही हैं। पूरा Gorakhpur जलमग्न था, आज भी भरवलिया पथरा बड़गों में एक डेढ़ फुट पानी लगा हुआ है। कहने के लिए cm city है, एक पंप हाउस नहीं लगा पूरे पाँच साल के कार्यकाल में, एक फ्लाईओवर नहीं बना पूरे पाँच साल के कार्यकाल में। इसलिए हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आदरणीय अखिलेश यादव को हमारी Gorakhpur की जनता ऐतिहासिक स्वागत करने जा रही है। और स्वागत इसलिए करने जा रही है कि एक यही उम्मीद की किरण है, बाईस में उनकी सरकार बनेगी और यहीं से विकास का पुनः शुभारंभ होगा, इसलिए उनका स्वागत होने जा रहा है।
तमाम अटकलें लगाई जा रही हैं और तमाम, चूँकि मुख्यमंत्री का शहर बार बार ये संबोधन, जब भी हम लोग Gorakhpur का नाम लेते हैं तो लोग कहते हैं लोग कहते हैं कि ये cm city है। हालांकि बरसात के दिनों में अभी आपने जिक्र किया और उसको मैं भी मना नहीं करूंगा, डिनाई नहीं करूंगा, क्योंकि मैं खुद ज़मीन पे था, कवरेज किया और तमाम जगहों पे पानी लगा हुआ था और अभी भी कुछ जगहों पे लगा हुआ है। लेकिन क्या Gorakhpur के विकास को लेकर लोग कहते हैं कि चूँकि मुख्यमंत्री हमारे शहर के हैं तो ज़्यादा डेवलपमेंट होगा, ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है, ज़्यादा काम हो रहा है। क्या लगता है कि अखिलेश यादव चूँकि कई सारे आश्वासन जैसे 300 यूनिट बिजली फ्री और छात्रों को लैपटॉप, इस तरह के ऑफर, इस तरह की योजनाएं क्या लुभा पाएंगे? क्या जनता परिवर्तन इन सब चीज़ों को लेकर परिवर्तन के मूड में है?
देखिए, कोरोना काल ने लोगों को समझा दिया एक पढ़ा लिखा अनुभवी मुख्यमंत्री क्या कर सकता है। आज आदरणीय अखिलेश यादव के कामों ने जो हंड्रेड डायल, एक सौ आठ एम्बुलेंस, जिसको भारतीय जनता पार्टी ने एक सौ जब बारह जब से किया तब से हंड्रेड डायल का महत्व खत्म हो गया। एक सौ आठ जब से समाप्त हो गई, आज जब से वहाँ तेल नहीं मिलना प्रारंभ हुआ, उन ड्राइवरों को तनख्वाह नहीं मिला, आज एम्बुलेंस की स्थिति बस से बदतर हो गई। आज इसलिए मित्र हम बता दें, जो स्थिति आज जो नरकी हालत आम जनता के सामने खड़ी है, आपने कोविड काल में देख लिया कि इस पूरे प्रदेश में न दवाई मिली, न बेड मिला, न इंजेक्शन मिला। अंत हद तो तब हो गई जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी सनातन धर्म संस्कृत की दुहाई देकर के सियासत करते हैं और सनातन धर्म संस्कृत के पोषक और रक्षक जो दाह संस्कार की व्यवस्था भी नहीं करवा पाए। हम लोगों के परिजन गंगा जी में लाशें बहती दिखाई दी। इसलिए आम जनता यह जान चुकी है कि आदरणीय अखिलेश यादव ही उत्तर प्रदेश का विकास कर सकते हैं और आदरणीय अखिलेश यादव ही खरा उतर सकते हैं। वही 300 यूनिट बिजली दे करके जो आज दीनदयाल उपाध्याय से कनेक्शन तो दे दिए गए, लेकिन बिजली के बिल दूना कर दिए गए। आज स्थित बदतर स्मार्ट मीटर लगा करके बिजली में घटतौली, जिसमें हम लोग नापतौली कहते थे, आज बिजली को घटतौली हम कहते हैं। बिजली में घटतौली करके मीटर को बढ़ा करके लोगों से बिल को वसूला जा रहा है। आज स्थिति ऐसी बदतर हो गई है कि आप कड़ुआ तेल देख लीजिए, पाम ऑयल देख लीजिए, एक एक सामग्री आलू चालीस रुपया किलो बिक रहा है मिस मैनेजमेंट की वजह से। जब किसान के घर में होता है तो आलू तीन रुपया बिकता है। आज जब वह वह कारोबारी के घर में जाता है, व्यापारियों के घर में जाता है, अडानी अंबानी का कंट्रोल होता है, तो आलू चालीस रुपया बिकता है। स्थिति बहुत भयावह है। दाल की सप्लाई पूरे देश में कौन करता है? एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम किसका? अडानी का है। आज दाल की स्थिति भयावह है। मेरे मित्र, आज जो किसान हैं, नौजवान हैं, आप विशेष करके जो मजदूर हैं, आज मजदूरों को मजदूरी का कोई काम नहीं है, कोई विकास और डेवलपमेंट नहीं है, इसलिए मजदूरी का कोई काम नहीं है। महंगाई चरम पर है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर इनसाइड भारत टीवी से बातचीत करने के लिए। अब कल का माहौल क्या होगा ये देखने का विषय होगा। बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
आपको भी इनसाइड टीवी के साथी को बहुत बहुत धन्यवाद और ढेर सारी हमारी शुभकामना कि आपका चैनल इसी प्रकार से आईना दिखाता रहे और समाज में कमियों को उजागर करता रहे, इसलिए आपको कोट कोट बधाई, धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो आप थे ग्रामीण के, Gorakhpur ग्रामीण के पूर्व विधायक और समाजवादी पार्टी के नेता विजय बहादुर यादव जी। बाकी कल का दिन तेरह नवंबर आ, क्या माहौल होगा Gorakhpur में, वो उस एक एक पल की खबर को देखने के लिए, जानने के लिए, समझने के लिए आप देखते रहिए, हमारे साथ बने रहिए इनसाइड भारत टीवी के साथ। बाकी कैमरे के उस पार से बहुत ही ज़्यादा मैं ये बात इसलिए कहता हूँ क्योंकि बहुत ही संघर्ष रहता है। कैमरे के उस पार से बड़ी शिद्दत से मेरा सहयोग कर रहे हैं अश्वनी वर्मा, मैं VIKAS GOSWAMI और आप इनसाइड भारत टीवी देख रहे हैं। धन्यवाद।